हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, और वो है हमारे पास व्यू, razor syntax और razor view engine in ASP.NET Core 6। क्योंकि भाई आपको पता है ASP.NET Core 6 को यूज़ करके जो भी हम एप्लीकेशन बनाते हैं वो MVC के ऊपर बेस करती है, ठीक है। तो प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने कंट्रोलर की बात की थी, ठीक है, कंट्रोलर के अंदर एक्शन मेथड्स होते हैं उनकी बात की थी। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं व्यू, जो कि MVC का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, और व्यू के साथ हम कॉन्सेप्ट्स यूज़ करते हैं razor syntax का और razor view engine का। इन तीनों चीज़ों को आज हम इस लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। तो भाई मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे तो पहले वो देख लो, उसके बाद इस लेक्चर के ऊपर आओ, क्योंकि वहाँ पे जो मैंने प्रोजेक्ट बनाया था विजुअल स्टूडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने एक्शन मेथड्स, कंट्रोलर्स की बात की थी, उसी के अंदर मैं आज व्यू, razor syntax और razor view engine का कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर लो और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा चैप्टर नंबर 14 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो भाई यहाँ पे देखो तीन चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं, व्यू, razor syntax और razor view engine. तो सबसे पहले हम बात करते हैं व्यू की, ठीक है। व्यू क्या होता है इसको समझो, मतलब MVC के अंदर सबसे आसान जो कॉन्सेप्ट है वो यही है, और वो क्या है, व्यू। तो भाई यहाँ पे देखो, अगर मैं आपको सिंपल वर्ड्स के अंदर समझाऊं कि व्यू क्या होता है, भाई देखो जो भी हमारी एप्लीकेशन का HTML का पेज होता है ना, बेसिकली उसी को कहा जाता है व्यू, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो इसको कुछ पॉइंट्स हैं। देखो सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है, A view provides the user interface UI of the application to the user। मतलब व्यू क्या होता है, व्यू आपको एक यूजर इंटरफेस, जो मतलब आपकी पूरी वेबसाइट का यूजर इंटरफेस होता है जिसके अंदर हेडर होता है, नेविगेशन बार होता है, फुटर होता है, वो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करता है। और यही चीज़ हमारी वेबसाइट के यूज़र को नज़र आती है, क्योंकि मैंने बताया था मॉडल हो या कंट्रोलर्स हों वो हमारे यूज़र को नज़र नहीं आती, यूज़र को सिर्फ यूज़र इंटरफेस नज़र आता है। फिर देखो next point, A view is used to display content of an application and also to accept user inputs. मतलब देखो वही बात आ गई कि व्यू हम क्यों यूज करते हैं, अपने यूजर को अपनी एप्लीकेशन का जो कंटेंट होता है उसको डिस्प्ले करवाने के लिए व्यू यूज करते हैं। और भाई आपको पता है कि व्यू हमारे पास क्या होता है, HTML page होता है, तो वहीं पे हम अपने फॉर्म्स भी बनाते हैं, और फॉर्म्स के अंदर क्या होता है, यूजर से हम उसका इनपुट गेट करते हैं। मतलब व्यू के थ्रू ही हम क्या करते हैं, यूजर से यूजर इनपुट लेते हैं, मतलब जो भी वो फॉर्म सबमिट करता है उसका डेटा हम क्या करते हैं, गेट करते हैं व्यू के थ्रू। फिर देखो third point, view uses model data to create this UI। मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि व्यू यूज करता है किसका डेटा, मॉडल का डेटा।
मतलब मॉडल मैं वही कह रहा हूँ यहाँ पे जो हम एमवीसी के अंदर पढ़ते हैं ना मॉडल। मतलब मॉडल क्या होता है, मॉडल हमारे पास ऐसी क्लासेस होती हैं जो कि डेटाबेस के साथ इंटरैक्ट करती हैं। इसका मतलब डेटाबेस से डेटा लेकर व्यू में डिस्प्ले करवाना और उसी डेटा के थ्रू, उसी मॉडल डेटा के थ्रू हम क्या करते हैं, अपना यूआई भी जनरेट करते हैं, मतलब व्यू भी जनरेट करते हैं। तो वही पॉइंट यहाँ पे बता रहा है। फिर यहाँ पे देखो next point, view contains both HTML markup and C sharp code that runs on the web server. भाई देखो अब ये थोड़ा सा आपके लिए यूनिक कॉन्सेप्ट हो सकता है, और वो क्या है, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि व्यू दो चीजें कंटेन करता है, एक तो एचटीएमएल मार्कअप मतलब एचटीएमएल का कोड और दूसरा सी शार्प का कोड। भाई देखो व्यू के अंदर हमें ये तो पता है ना कि एचटीएमएल का कोड होता है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि आप अपने व्यू के अंदर सी शार्प का कोड भी इंसर्ट कर सकते हो जो कि आपके वेब सर्वर पे रन होता है, एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, अभी इसको मैं और डिटेल में समझाता हूँ अच्छे से। ठीक है, फिर यहाँ पे देखो view has a file extension dot C S H T M L. मतलब देखो ये मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया था कि जो भी हम अपना व्यू बनाते हैं उसकी एक्सटेंशन क्या होती है, dot C S H T M L. अब देखो C S H T M L मतलब ये अभी मैं आपको आगे जाके क्लियर करता हूं तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। यहां तक आप इतना समझो कि जो भी हमारी व्यू फाइल होती है उसकी एक्सटेंशन होती है dot C S H T M L. जिस तरह एम पी थ्री सॉन्ग की एक्सटेंशन होती है डॉट एम पी थ्री, ठीक है, उसी तरह। अच्छा अब आ जाओ, ये जो मैंने आपको बताया कि व्यू का कॉन्सेप्ट है, razor syntax का कॉन्सेप्ट है, razor view engine का कॉन्सेप्ट है, ये मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ, फिर आते हैं इसकी बाकी की थियरी के ऊपर। ठीक है, तो डायग्राम से आपको और अच्छे समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारे पास एक व्यू है। ठीक है, सपोज करो ये क्या है, ये हमारे पास व्यू है, और मैंने क्या बताया कि व्यू को हम मोस्ट कॉमन किस चीज़ से रेफर करते हैं कि वो हमारा एक एच टी एम एल पेज होता है। ठीक है, एच टी एम एल पेज होता है, इसका मतलब व्यू के अंदर हमारे पास कोई एच टी एम एल का कंटेंट होगा। जिस तरह यहाँ पे देखो हेडिंग है और पैराग्राफ है, और ये जो व्यू होता है ASP.NET Core application के अंदर, इसकी एक्सटेंशन क्या होती है, dot C S H T M L. तो अब यहाँ पे देखो इसकी एक्सटेंशन, ये जो dot C S H T M L है ना, इसका भी एक मतलब है, और वो मतलब क्या है, यहाँ पे देखो C sharp plus H T M L, मतलब C S stand for C sharp और H T M L stand for H T M L. इसका मतलब है कि जो व्यू फाइल होती है ना, इसके अंदर हम अपने सी शार्प का और एच टी एम एल दोनों का कोड हम अपनी व्यू फाइल में लिख सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे देखो अभी तो आपको व्यू के अंदर सिर्फ एच टी एम एल का कोड नजर आ रहा है ना, तो इसके अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, अपने सी शार्प का कोड भी लिख सकता हूँ, लेकिन डायरेक्टली सी शार्प का कोड नहीं लिख सकता। मतलब जिस तरह एच टी एम एल हम अपने व्यू में डायरेक्टली लिख सकते हैं ना, लेकिन सी शार्प का कोड मैं अपने व्यू में डायरेक्टली नहीं लिख सकता। उसके लिए हमें एक सिंटैक्स यूज करना पड़ता है, एक कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ता है, जिसका क्या नाम होता है, razor. मतलब razor syntax को यूज करके हम क्या करते हैं, अपने सी शार्प का कोड अपने व्यू में इंसर्ट करते हैं। इसका मतलब भाई देखो razor को यूज करके मैं सी शार्प के जो वेरिएबल्स होते हैं, लूप्स होते हैं, कंडीशन, स्विच एक्सेट्रा, वो सारा कोड मैं अपने व्यू के अंदर यहाँ पे इंसर्ट कर सकता हूँ। किसको यूज करके, razor syntax को। मतलब मैं सी शार्प का कोड डायरेक्टली अपने व्यू के अंदर इंसर्ट नहीं कर सकता। अगर मुझे सी शार्प का कोड इंसर्ट करना है, फॉर एग्जांपल मुझे वेरिएबल्स बनाने हैं अपने व्यू के अंदर, लूप्स बनाने हैं, कंडीशंस बनानी है या एक्सेट्रा, तो उसके लिए मुझे razor syntax का कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा और razor syntax के अंदर मुझे अपना सी शार्प का कोड लिखना पड़ेगा। तो ये कॉन्सेप्ट है बेसिकली आपके पास किसका, razor का। razor क्या है बेसिकली, एक सिंटैक्स है और उस सिंटैक्स के अंदर हम क्या करते हैं, अपने सी शार्प का कोड ही लिखते हैं। मतलब कोई नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, बल्कि वही जो सी शार्प आप पढ़ के आए हो उसी को हम यूज करते हैं। अच्छा, फिर आ जाओ इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा और समझाता हूँ आपको। देखो मैंने क्या बताया कि हमारे पास व्यू है और व्यू के अंदर मैं एच टी एम एल का कोड भी रख सकता हूँ, सी शार्प का कोड भी रख सकता हूँ, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो ये जो मेरा व्यू है ना, इसके अंदर मैं एच टी एम एल का कोड भी रख सकता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैंने सी शार्प का कोड भी लिखा हुआ है, ठीक है। मतलब वेर को यूज करके मैंने एक वेरिएबल बनाया है और इसके अंदर मैंने क्या रखा हुआ है, एक स्ट्रिंग वैल्यू रखी हुई है Programentor, मतलब अपने चैनल का नाम। तो भाई देखो ये जो हमारा व्यू है जिसके अंदर हमारा एच टी एम एल का कोड भी है, सी शार्प का कोड भी है, लेकिन भाई जब इस व्यू को कंपाइल किया जाएगा हमारे ब्राउजर पे, ठीक है, मतलब जब इस व्यू को रेंडर करके हमारे ब्राउजर के पास भेजा जाएगा, तो ये काम करने के लिए हमारे पास ASP.NET Core MVC application के अंदर एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम कहते हैं razor view engine। क्योंकि भाई देखो हमारा जो व्यू है ना, इसके अंदर सिर्फ HTML का कोड नहीं है बल्कि सी शार्प का कोड भी है, मतलब HTML और सी शार्प दोनों का कोड है। लेकिन भाई आपको पता है जो हमारा ब्राउजर होता है वो सिर्फ और सिर्फ कौन सी लैंग्वेज समझता है, HTML समझता है। लेकिन जो हमारा व्यू है उसके अंदर तो सी शार्प का कोड भी मौजूद है। तो भाई इसका मतलब कि जो हमारा व्यू है इसको कंपाइल किया जाएगा, इसको कन्वर्ट किया जाएगा किसके अंदर, HTML के अंदर। और ये काम कौन करके देता है, razor view engine। मतलब ASP.NET Core MVC application के अंदर एक कॉन्सेप्ट होता है, एक मैकेनिज्म होता है razor view engine, जिसका क्या काम है कि आपका जो व्यू है उसको कंपाइल करता है, कन्वर्ट करता है HTML के अंदर और फिर ब्राउजर पे रेंडर करता है। मतलब ये जो हमारा सी शार्प का कोड आपको नजर आ रहा है ना, ये बेसिकली HTML के अंदर कन्वर्ट होगा और फिर हमारे ब्राउजर पे रेंडर होगा। और ये जो कन्वर्जन है ये कौन करके देता है, आपका razor view engine, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब आ जाओ, इसकी कुछ थियरी है, वो थियरी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखो razor के बारे में बता रहा है, क्या कह रहा है, razor is a syntax. Razor क्या है, एक सिंटैक्स है, मतलब कोड को लिखने का तरीका है, based on the ASP.NET Core framework that allows creating views। इसका मतलब razor को यूज करके हम क्या करते हैं, अपने व्यूज को क्रिएट करते हैं और razor के अंदर हम सी शार्प का कोड लिख के अपने व्यूज को क्रिएट करते हैं। फिर देखो next point, Razor is used to simplify the process of creating views. देखो वही बात आ गई, मतलब ये razor हम क्यों यूज करते हैं, ताकि वो जो हमारा क्रिएटिंग व्यूज का एक प्रोसेस होता है वो आसान हो जाए। क्योंकि भाई देखो जब मैं razor के थ्रू अपनी सी शार्प की कोडिंग इंप्लीमेंट करूंगा, मैं वेरिएबल्स बनाऊंगा, मैं कंडीशन लगाऊंगा, लूप्स बनाऊंगा, एरेज बनाऊंगा, तो इसका मतलब वहां पे जो मेरा व्यूज बनाने का प्रोसेस होता है वो बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये पॉइंट है। फिर देखो next point, Razor is simple and easy to understand for the users who are familiar with the C sharp dot net programming language. मतलब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि razor को समझना बहुत ज़्यादा आसान है। कैसे आसान है कि भाई अगर आपको सी शार्प लैंग्वेज आती है, सी शार्प हो या वी बी डॉट नेट हो, अगर आपको ये लैंग्वेजेस आती हैं तो आप क्या कर सकते हो, इजीली razor syntax को यूज कर सकते हो। क्योंकि देखो razor के अंदर हम कौन सा कोड लिखते हैं, सी शार्प का ही कोड लिखते हैं या वी बी डॉट नेट का कोड लिखते हैं। लेकिन हम यहाँ पे सी शार्प को पढ़ के आए हैं तो हम यहाँ पे सी शार्प को यूज करेंगे, वी बी को यूज नहीं करेंगे। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, the MVC framework uses a view engine to convert the code of a view into HTML markup that a browser can understand. देखो वही बात जो अभी मैंने आपको पीछे डायग्राम में समझाई कि MVC framework के अंदर ना हमारे पास एक व्यू इंजन होता है, जिसको मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, razor view engine, जिसका काम क्या होता है कि जो हमारा व्यू का कोड होता है ना उसको कन्वर्ट करता है HTML markup में, क्योंकि हमारे व्यू के अंदर सी शार्प का कोड भी होता है, तो उसको कन्वर्ट करने की जिम्मेदारी होती है हमारे razor view engine की। क्योंकि मैंने क्या बताया कि जो हमारा ब्राउजर है वो सिर्फ और सिर्फ HTML समझता है, मतलब आपका जो HTML का पेज होता है जो ब्राउजर पे रन हो रहा होता है उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ HTML का कोड ही नजर आएगा, ना ही उसमें सी शार्प का कोड नजर आएगा, ना ही हमारे पास PHP का कोड नजर आएगा, ना ही पाइथन का कोड नजर आएगा। क्योंकि जब आप राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट करते हो या उसकी पेज सोर्स देखते हो, कोडिंग देखते हो, तो वहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ HTML का कोड ही नजर आता है। ठीक है, फिर यहाँ पे देखो next point, Razor engine is used as the default view engine by the MVC framework. मतलब देखो यहाँ पे यही कह रहा है कि जो razor इंजन है वो हमारे पास MVC framework के अंदर, मतलब ASP.NET Core MVC framework के अंदर डिफॉल्ट व्यू इंजन होता है। मतलब व्यूज को कंपाइल करना, HTML के अंदर रेंडर करना, ब्राउजर के अंदर रेंडर करना, ये वाला काम कौन करता है, razor इंजन करता है। मतलब कन्वर्जन, व्यू की कन्वर्जन HTML के अंदर ये काम करता है razor इंजन। ठीक है, फिर आगे आ जाओ। अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, compiles a view of your application when the view is requested for the first time. मतलब जब उस व्यू को रिक्वेस्ट किया जाता है, मतलब यूआरएल में जब उसके लिए आपको यूआरएल स्पेसिफाई करते हो, तो जब आपको रिटर्न में व्यू मिलना होता है तो razor इंजन क्या करता है, आपके व्यू को कंपाइल करता है। यहाँ पे देखो कंपाइल की टर्म क्यों यूज की गई है, क्योंकि व्यू के अंदर सी शार्प का कोड भी होता है, यही वजह है कि यहाँ पे कंपाइल करने की बात कर रहा है। फिर देखो next point, delivers the compiled view for subsequent request until you make changes to the view. इसका मतलब यहाँ पे यही कह रहा है कि जब जब आप अपने व्यू के अंदर कोई भी चेंजिंग करते हो, ठीक है, तो आपका व्यू क्या होता है, कंपाइल होता है, और उसके बाद जहां से रिक्वेस्ट आई होती है उसके अगेंस्ट में वो व्यू हमें डिस्प्ले हो जाता है। ठीक है, फिर आगे आ जाओ नेक्स्ट पॉइंट। अब यहाँ पे देखो, does not introduce a new set of programming language but provides template markup syntax to segregate HTML markup and programming code in a view. मतलब देखो यहाँ पे यही कह रहा है कि जो हमारे पास razor का कॉन्सेप्ट है ये हमें कोई नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज प्रोवाइड नहीं करता, बल्कि ये हमें एक सिंटैक्स प्रोवाइड करता है, एक टेम्पलेट प्रोवाइड करता है, जिसके अंदर हम अपने प्रोग्रामिंग का कोड भी व्यू में लिख सकते हैं और एचटीएमएल का कोड भी लिख सकते हैं। मतलब दोनों को मिला के हम अपना व्यू जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। फिर देखो next point, first requires identifying the server side code from the markup code to interpret the server side code embedded inside a view file. भाई देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, सर्वर साइड कोड पता है किसे कह रहा है, सी शार्प का कोड, और मार्कअप कोड किसे कह रहा है, जो आपका एचटीएमएल का कोड होता है। इसका मतलब ये जो razor इंजन है ना, वो जब आपके व्यू को कंपाइल करता है, कन्वर्ट करता है एचटीएमएल के अंदर, तो पहले वो चेक करता है कि भाई सर्वर साइड कौन सा है और मार्कअप कोड कौन सा है, मतलब सी शार्प का कोड कौन सा है और एचटीएमएल का कोड कौन सा है। तो जब वो आइडेंटिफाई कर लेता है कि भाई जो सर्वर साइड कोड है जो हमारे व्यू के अंदर इंसर्ट हुआ हुआ है उसको क्या करना है, कंपाइल करना है, ठीक है। तो ये काम भी कौन करता है, हमारा razor view engine. फिर देखो next point, uses the at the rate symbol to separate the server side code from the markup code. अब देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मतलब देखो अगर हमें सी शार्प का कोड लिखना है ना अपनी व्यू के अंदर, तो हमें यहाँ पे एट the rate का सिंबल यूज करना है। एट the rate symbol मैं कहाँ कहाँ यूज करूंगा, जहां पे भी मुझे सी शार्प का कोड लिखना है, जहां भी मुझे सर्वर साइड कोड लिखना है। क्योंकि भाई देखो एचटीएमएल के बारे में तो आपको पता है ना कि वहां पे हम एंगुलर ब्रैकेट्स यूज करते हैं, लेकिन जहां भी पे आपको सी शार्प का कोड लिखना है वहां पे आपको एट the rate का सिंबल स्पेसिफाई करना पड़ेगा। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, while creating a razor view you should consider following rules. मतलब जो हमारा एमवीसी का व्यू होता है ना, उसे आप razor व्यू भी कह सकते हो। क्यों? क्योंकि उसके अंदर razor syntax यूज होता है। तो यहाँ पे देखो पहला point, start inline expressions with at the rate. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है कि अगर आपको सिंगल लाइन देनी है ना, मतलब सी शार्प का अगर आपको सिंगल लाइन का कोड लिखना है तो आप उस कोड को स्टार्ट करोगे, बिगिन करोगे किससे, एट the rate के सिंबल से। मतलब सिंगल लाइन के लिए, एक लाइन के लिए अगर आपको सी शार्प का कोड लिखना है, मतलब वन लाइन ऑफ कोड, तो उससे पहले आप एट the rate लगाओगे। फिर यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, enclose code blocks between at the rate curly bracket and curly bracket close. मतलब यहाँ पे कह रहा है कि भाई अगर आपको मल्टीपल लाइन का कोड लिखना है ना, तब आप क्या करोगे, तब आप ये वाला सिंटैक्स यूज करोगे, मतलब एट the rate और उसके बाद कर्ली ब्रैकेट और फिर कर्ली ब्रैकेट ऑफ। मतलब जितनी भी मल्टीपल लाइंस हैं वो आप इन कर्ली ब्रैकेट्स के बीच में इंसर्ट करोगे। तो ये सिंटैक्स है, ये अभी मैं आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखाता हूँ तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। फिर यहाँ पे देखो variables are declared with the var keyword. मतलब अगर आपको वेरिएबल्स बनाने हैं तो आप वेर कीवर्ड को यूज करके वेरिएबल्स बनाओगे अपने razor syntax के अंदर। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, enclose strings in quotation marks. मतलब अगर आपको कोई स्ट्रिंग स्पेसिफाई करना है तो आप क्या यूज करोगे, कोटेशन मार्क्स। कोटेशन मार्क्स मतलब वो जो डबल कोट्स हम यूज करते हैं उसी की बात कर रहा है, ठीक है। तो अगर मैं यहां तक इसका प्रैक्टिकल आपको करके दिखाऊं, ठीक है, तो मैं आता हूं अपने विजुअल स्टूडियो में, ठीक है। देखो मैं अपने विजुअल स्टूडियो में आ चुका हूं और यहाँ पे देखो ये वही एप्लीकेशन है जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर जिसके अंदर काम किया था। इसका नाम क्या है, यहाँ पे देखो कंट्रोलर्स एंड एक्शंस। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने कंट्रोलर बनाया था और उसके अंदर यहाँ पे देखो एक इंडेक्स का एक्शन मेथड आपको नजर आ रहा होगा।
जो कि इंडेक्स का एक व्यू रिटर्न करता है। तो मैं चलता हूँ अपने व्यू में, क्योंकि razor का जितना भी काम है वो सारा हम अपने व्यू के अंदर करते हैं। तो यहाँ पे देखो अभी आपको नजर आ रहा है इंडेक्स। तो अगर मैं यहाँ तक अपनी एप्लीकेशन आपको रन करके दिखाऊं, क्योंकि भाई देखो मैंने इसका राउटिंग डिफाइन की हुई है। कहाँ पे डिफाइन की हुई है, यहाँ पे देखो प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर, ये देखो मैंने बताया हुआ है कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पे होम कंट्रोलर चलेगा, उसका इंडेक्स एक्शन मेथड चलेगा, और इंडेक्स एक्शन मेथड चलेगा तो हमें ये वाला व्यू रिटर्न होगा। तो यहाँ तक अगर मैं इसको रन करके आपको दिखाऊं ब्राउजर पे, तो यहाँ पे आ जाओ, तो यहाँ पे देखो आपको रिजल्ट नजर आ रहा है इंडेक्स, मतलब बिल्कुल सही तरह एप्लीकेशन चल रही है। तो अब यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, मैं इसको स्टॉप करता हूँ। और अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको डेमो देता हूँ किसका, हमारे razor syntax का। तो यहाँ पे देखो अगर मैं यहाँ पे एक एच वन का टैग लेता हूँ, ठीक है, एच वन का मैंने यहाँ पे टैग लिया, और इसके अंदर अगर यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ current date and time is, ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमारे पास सी शार्प की क्लास होती है जिसका नाम है डेट टाइम, और इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम कहते हैं नाउ। मतलब देखो ये डेट टाइम डॉट नाउ क्या है, ये डेट टाइम एक क्लास है, सी शार्प की क्लास है, और डॉट नाउ क्या है, इसकी प्रॉपर्टी है, और इसका काम क्या है कि हमें जो भी हमारे सिस्टम में करंट डेट एंड टाइम हो रही है उसको गेट करके हमें यहाँ पे ला के देता है। लेकिन अभी देखो यहाँ पे अभी ये एक नॉर्मल एक प्लेन एच टी एम एल की तरह ट्रीट हो रहा है, मतलब यहाँ पे ये हमारे पास सर्वर साइड कोड नहीं है। तो अगर मैं यहाँ तक इसको रन करके दिखाऊं तो आप रिजल्ट देखना। तो यहाँ पे देखो इसने क्या किया, एज इट इज यहाँ पे जो मैंने लिखा था टैग के अंदर वो डिस्प्ले करवा दिया। लेकिन अब मैं यहाँ पे क्या कहता हूँ, देखो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं इसके शुरू में एट द रेट सिंबल लगा देता हूँ, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था कि ये जो एट द रेट सिंबल है यही हमारे razor syntax को रिप्रेजेंट करता है, जिसके अंदर हम सी शार्प का कोड लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो जैसे ही मैंने एट द रेट लगाया इसका कलर भी यहाँ पे देखो क्या हो गया, चेंज हो गया। और अगर आप इसके ऊपर माउस लेके जाओ तो देखो यहाँ पे बता रहा है कि भाई ये क्या है, हमारे पास एक क्लास है, मतलब एक स्ट्रक्चर है। तो भाई देखो अभी मेरी एप्लीकेशन रन हो रही है, मैंने अपनी एप्लीकेशन को स्टॉप नहीं किया था। तो भाई आपको पता है कि हमारे पास यहाँ पे हॉट रीलोड का कॉन्सेप्ट होता है। हॉट रीलोड मतलब आपने अगर अपनी व्यू के अंदर कोई भी चेंजिंग की है, कुछ भी मॉडिफिकेशन किया है, तो आप डायरेक्ट उसको यहाँ पे सेव करोगे, और सेव करने के बाद आप जब अपने ब्राउजर पे आओगे तो यहाँ पे देखो यहाँ पे अभी आपको रिजल्ट चेंज हुआ हुआ नहीं मिला। तो आप क्या करो, ये जो हॉट रीलोड का ऑप्शन होता है ना, यहाँ पे देखो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखो आपको हॉट रीलोड नजर आ रहा है, आपने सिंपल इसको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इसको क्लिक करने से क्या होगा कि ये जो हॉट रीलोड वाला ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे अनचेक हुआ हुआ है ना तो आपने इसके ऊपर चेक लगाना है। देखो मैंने पहले ऑलरेडी चेक लगाया हुआ है, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको यहाँ पे सेव करता हूँ और ब्राउजर पे आओ तो यहाँ पे देखो ये रिजल्ट आपको नजर आ रहा है। देखो ये क्या दिखा रहा है, करंट डेट, मतलब आज की डेट दिखा रहा है, और यहाँ पे देखो ये टाइम दिखा रहा है, सही है। आप नीचे यहाँ पे देखो मेरे सिस्टम के अंदर भी देख सकते हो, बिल्कुल सेम यही टाइम हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास कॉन्सेप्ट होता है इसका razor syntax का। अच्छा एक चीज आपने नोटिस की, ये हमारे पास है इनलाइन एक्सप्रेशन, मतलब सिंगल लाइन। तो आपको जब भी सिंगल लाइन देना है ना तो आपको एंड में यहाँ पे ये सेमी कोलन लगाने की जरूरत नहीं है, मतलब आप डायरेक्ट यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। तो सेम इसी तरह यहाँ पे देखो मैं इसी लाइन को यहाँ से कॉपी करता हूँ, मैं नीचे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे अब मैं कहता हूँ for example current year is, ठीक है, करंट ईयर इज, और यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ डेट टाइम डॉट नाउ और डॉट लगा के यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ, इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम कहते हैं ईयर, ईयर की प्रॉपर्टी, ठीक है। तो अब इसको सेव करते हैं और ब्राउजर पे यहाँ पे आते हैं। भाई देखो ये जो हॉट रीलोड का ये जो हमारे पास फीचर है ना, अगर आपके पास सिस्टम अच्छा है तो फौरन से रिजल्ट आपके पास आ जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा डिले भी ले लेता है कभी कभार। तो डिले से बचने के लिए आप क्या करो, रिफ्रेश कर दो। रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे देखो रिजल्ट क्या आ रहा है आपके पास, करंट ईयर इज 2023, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको? तो यहाँ पे देखो मैं इसको स्टॉप करता हूँ। देखो यहाँ पे हमारे पास ये जो अभी मैं काम कर रहा हूँ ना, ये इनलाइन एक्सप्रेशन है जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया। यहाँ पे देखो, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, start inline expression with at the rate. लेकिन भाई अगर मुझे मल्टीपल लाइंस देनी है तो उसके लिए मैं यहाँ पे देखो ये कोड ब्लॉक्स यूज करूंगा। किस तरह से, यहाँ पे देखो, ठीक है, देखो मैं इसी के नीचे आता हूँ, यहाँ पे अब मैं कोड ब्लॉक स्टार्ट करता हूँ एट द रेट और फिर कर्ली ब्रैकेट। ये देखो ये razor syntax का कोड ब्लॉक आ गया। और अब इसके अंदर यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया था कि हम जब भी वेरिएबल बनाएंगे वॉर का कीवर्ड यूज करेंगे। तो देखो मैं यहाँ पे अपने चैनल का नेम इसके अंदर स्टोर कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं कह रहा हूँ Programentor, और देखो मैंने क्या बताया था कि अगर आपको स्ट्रिंग लिखना है तो डबल कोट्स के अंदर लिखोगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो इसके अंदर मैं इसको कॉपी करता हूँ और एक और लाइन मैं यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे क्या देता हूँ एज, ठीक है, एज मैं यहाँ पे कर देता हूँ और एज हमारे पास इंटीजर होगी तो मैं यहाँ पे क्या देता हूँ थर्टी, ठीक है। तो अब इन दोनों वेरिएबल्स को मैं यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल एच टू के अंदर यहाँ पे गेट करता हूँ, ठीक है, एच टू के अंदर यहाँ पे गेट करता हूँ और यहाँ पे मैं कहता हूँ नेम, ठीक है। नेम के बाद मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एट द रेट लगाऊंगा और ये जो वेरिएबल मैंने बनाया था नेम, इसको मैं यहाँ पे इस तरह से कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। और फिर मैं इसी लाइन को यहाँ से कॉपी करता हूँ, नीचे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं कहता हूँ एज वाला वेरिएबल जो मैंने ऊपर बनाया उसको कॉल कर रहा हूँ एट द रेट के साथ और यहाँ पे आके मैं इसको कहता हूँ एज। तो अब यहाँ पे आओ, इसको सेव करके रन करते हैं तो इसका रिजल्ट देखना आप। तो यहाँ पे देखो सही रिजल्ट आ रहा है, Programentor, और यहाँ पे एज क्या आ रही है थर्टी, ठीक है। तो यहाँ पे आओ, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये चारों चीजें मैंने आपको करके दिखा दी, ठीक है। अब आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो end a Razor code statement with semicolon. भाई देखो अगर आप सिंगल लाइन लिख रहे हो ना तो उसके एंड में आपको सेमीकोलन लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप मल्टीपल लाइंस लिख रहे हो, जिस तरह यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये जब मैं मल्टीपल कोड ब्लॉक्स यहाँ पे यूज कर रहा था तो इसके एंड में यहाँ पे आपने लाजमी सेमीकोलन लगाना है, क्योंकि इसके अंदर हम मल्टीपल लाइंस लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेमीकोलन लगाना लाजमी है, लेकिन अगर आप सिंगल लाइन लिख रहे हो तो यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको एंड में सेमीकोलन लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो next point, use the C S H T M L extension to store the Razor view file that uses C sharp dot net as the programming language. मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर आप सी शार्प को यूज करना चाह रहे हो व्यू के अंदर, तब आपके व्यू की एक्सटेंशन क्या होगी, dot C S H T M L. लेकिन यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि अगर आप V B dot net use करना चाह रहे हो एज अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो आपके व्यू फाइल की एक्सटेंशन क्या होगी, dot V B H T M L, क्योंकि सी शार्प और वी बी दोनों के अंदर हम अपनी A S P dot net core M V C application create कर सकते हैं, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो in this lecture we will learn, ठीक है, कौन कौन सी चीजें हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। इनलाइन एक्सप्रेशन स्टेटमेंट वो मैंने अभी आपको बता दिया कि एक ही लाइन आप कैसे लिखते हो सी शार्प की, और फिर declaring variable using var keyword, ये भी मैंने अभी आपको करके दिखाया। फिर third point multi statement code block, ये भी अभी मैंने आपको करके दिखाया, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो ये इनलाइन एक्सप्रेशन हो गया, मतलब सिंगल लाइन हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखो ये कोड ब्लॉक हो गया, और यहाँ पे जो मैंने वेरिएबल बनाया था इसके अंदर ये भी हमारे पास काम हो गया। फिर आगे आ जाओ, फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट कंडीशनल स्टेटमेंट, मतलब आप यहाँ पे इफ एल्स वगैरह भी यूज कर सकते हो, स्विच भी यूज कर सकते हो, मतलब जो जो कंडीशन बनाने के लिए आप कॉन्सेप्ट यूज करके आए हो ना वो आप razor syntax के अंदर लिख सकते हो। इसी तरह एरेज हो गया, इसी तरह लूप्स हो गया, ये सारी चीजें भी हम इसके अंदर लिख सकते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको एक डेमो दिखाऊं, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ। अच्छा एक चीज मैं आपको बताऊं भाई, देखो ये जो मैं अपने व्यू के अंदर सी शार्प का कोड लिख रहा हूँ ना, ये कोई नई चीज नहीं है भाई। अगर कोई स्टूडेंट्स पीएचपी पढ़ के आए हैं तो वहां पे भी यही होता था कि हम अपने एचटीएमएल पेज के अंदर क्या करते थे, एक कोड ब्लॉक ओपन करते थे और उसके अंदर पीएचपी का कोड लिखते थे। सेम इसी तरह लारावेल में भी होता है जो कि पीएचपी का फ्रेमवर्क है। सेम इसी तरह ASP.NET web forms में भी होता था, लेकिन वहां पे हम क्या यूज करते थे, वहां पे हम ये एंगल ब्रैकेट और एंगल ब्रैकेट के साथ ये जो परसेंटेज की साइन होती है इस तरह हम यूज करते थे, और इसके अंदर हम क्या करते थे, अपना सारा काम करते थे, मतलब इसके अंदर हम अपना कोड लिखते थे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, ठीक हो गया। अच्छा अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे आपको एक कंडीशन बना के दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे दोबारा एक कोड ब्लॉक ओपन करता हूँ और यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ नेम, बल्कि इसका हम नाम रखते हैं माई नेम, ठीक है। माई नेम इस वेरिएबल का मैंने नाम रखा और इसके अंदर मैं यहाँ पे स्टोर कर देता हूँ आदिल, ठीक है। और अब मैं इसको यूज़ करता हूँ एक इफ कंडीशन के अंदर, ठीक है। इफ कंडीशन के बारे में तो सबको पता होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे अब मैं इसको कहता हूँ कि भाई ये जो माई नेम है, ये जो वेरिएबल है, अगर ये बराबर है, ठीक है, इसके लिए मैं यहाँ पे इक्वल्स का यूज़ कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ अगर ये इक्वल है किसके, आदिल के, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करो, एक यहाँ पे आप एच थ्री का टैग मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर मैं कह देता हूँ फॉर एग्जाम्पल हे आदिल, ठीक है, मतलब अगर ये कंडीशन मैच हो जाती है तो हे आदिल, लेकिन अगर मैं यहाँ पे एल्स का पार्ट दूँ, ठीक है, मतलब अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है एच थ्री के अंदर, ठीक है, एच थ्री में यहाँ पे यूज़ करता हूँ और इसके अंदर मैं यहाँ पे कह देता हूँ बाय, ठीक है, सही, सिंपल जिस तरह से आप इफ एल्स लिखते हो, ठीक है। तो देखो मैं इसको सेव करता हूँ और ब्राउजर पे आता हूँ और यहाँ पे आके मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, हॉट रीलोड नहीं चल रहा, तो यहाँ पे देखो क्या मैसेज आ रहा है आपके पास, हे आदिल, ठीक है। लेकिन अगर मैं एल्स का पार्ट चलाऊं और यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं कह देता हूँ कुमार, ठीक है, तो अब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी आपके पास, तो कौन सा पार्ट चलेगा, एल्स का पार्ट। तो इसको सेव करते हैं, ब्राउजर पे आते हैं, यहाँ पे मैं एफ फाइव करता हूँ, तो ये देखो क्या रिजल्ट आ रहा है आपके पास, बाय, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है आपके पास किसका, कंडीशंस का, अगर आप यहाँ पे देना चाहो, मतलब आप यहाँ पे इफ एल्स इफ भी दे सकते हो, स्विच भी दे सकते हो, कुछ भी जो आपका दिल करे, ठीक है। फिर देखो लास्ट में यहाँ पे आप लूप्स भी यूज कर सकते हो, मतलब फॉर लूप हो गया, वाइल लूप हो गया, या फॉर ईच लूप हो गया, ठीक है। जिस तरह मैं इसका भी एक डेमो दे देता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं इसके लिए यहाँ पे एक सेपरेट यहाँ पे कोड ब्लॉक बना लेता हूँ razor का, और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं फॉर लिख के दो दफ़ा टैप टैप करता हूँ, ठीक है। जैसे आप दो दफ़ा टैप टैप करोगे देखो ये पूरी बॉडी ओपन करके दे देगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बता रहा है कि भाई आई के अंदर क्या है, मतलब ये स्टार्ट होगा जीरो से और कहाँ तक चलेगा, मैं इसको कहता हूँ टेन तक। मतलब जब तक हमारा ये जो आई है ये लेस देन रहेगा टेन से, तो आप आई के अंदर एक इंक्रीमेंट करते जाओ, ठीक है। और अब इसी को मैं यहाँ पे एच टू के जरिए यहाँ पे कॉल करवा लेता हूँ, किसको, आई वेरिएबल को। तो आई वेरिएबल है तो शुरू में क्या लगाऊंगा, एट द रेट और उसके बाद आई। इसका मतलब यहाँ पे देखो ये हमारा लूप जीरो से लेके नाइन तक चलेगा और जो भी उसका नंबर है वो हमें एच टू के अंदर डिस्प्ले होगा, ठीक है। तो मैं इसको सेव करता हूँ, एक दफ़ा फिर मैं यहाँ पे इसको हॉट रीलोड कर देता हूँ, ठीक है। और ब्राउजर पे आते हैं, यहाँ पे आके मैं एफ फाइव कर देता हूँ इसको, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जीरो से लूप स्टार्ट हुआ और कहाँ तक चल रहा है, नाइन तक चल रहा है, ठीक है। तो मतलब लूप भी आप इसके अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हो। और फिर अगर आप चाहो तो फॉर ईच लूप भी यहाँ पे लिख सकते हो, लेकिन फॉर ईच लूप के लिए आपको पता है आपको कोई एरे चाहिए, लिस्ट चाहिए, कलेक्शन चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं एक एरे बना लेता हूँ, ठीक है। किस टाइप का एरे मैं बना लेता हूँ, स्ट्रिंग टाइप का। और यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ नेम, और इसके अंदर यहाँ पे मैं इस तरह से कुछ नेम पास कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कह देता हूँ आदिल, ठीक है। और फिर मैं यहाँ पे कह देता हूँ फॉर एग्जांपल कुमार, ठीक है। और फिर मैं यहाँ पे कह देता हूँ फॉर एग्जांपल प्रेम, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या आ गया, एक एरे आ गया स्ट्रिंग टाइप का। और यहाँ पे देखो अब मैं फॉर ईच लिख के यहाँ पे दो दफ़ा टैप करता हूँ, टैप टैप, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारे पास ये फॉर ईच लूप की बॉडी आ गई। अच्छा यहाँ पे इस एरे का नाम नेम है ना, मैं इसके आगे एस लगा देता हूँ क्योंकि नेम नाम का वेरिएबल मैं ऊपर बना चुका हूँ, ठीक है, नेम्स। और यहाँ पे देखो कलेक्शन के अंदर मैं यहाँ पे ये वेरिएबल पास कर देता हूँ, कौन सा, नेम्स, जो कि हमारा एक एरे है, ठीक है। तो अब क्या होगा, वन बाय वन नेम्स के एरे में से डेटा कहाँ जाएगा, आइटम में जाएगा। और आइटम को मैं यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल एच थ्री के अंदर यहाँ पे डिस्प्ले करवा देता हूँ, ठीक है, सही है। यहाँ पे देखो एट द रेट आइटम। अच्छा यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पे आएगा कर्ली ब्रैकेट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्क्वायर ब्रैकेट हटा के इसको इनक्लोज कर देता हूँ, किसके अंदर, कर्ली ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। अब इसको सेव करते हैं, ठीक है। तो अब इसका रिजल्ट मैं आपको ब्राउजर पे दिखाता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, एफ फाइव करते हैं, ठीक है, नीचे आ जाओ स्क्रॉल करके। तो ये देखो नीचे आपको नजर आ रहा है आदिल, कुमार और प्रेम। मतलब लूप कोई भी हो, फॉर हो, वाइल हो, डू वाइल हो या फॉर ईच हो, वो भी आप अपने razor syntax के अंदर लिख सकते हो। और देखो ये जितना भी कोड है, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ अपने ब्राउजर पे, ठीक है, देखो मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे चलता हूँ व्यू पेज सोर्स में, तो ये देखो नजर आ रहा है, देख रहे हो ये सारा कोड एच टी एम एल के अंदर क्या हुआ हुआ है, कन्वर्ट हुआ हुआ है। और ये जो हमारे सी शार्प का कोड था, सर्वर साइड कोड था, इसको एच टी एम एल में कन्वर्ट करवाने का काम कौन कर रहा है, हमारा razor view engine, ठीक है। तो ये पॉइंट आपने बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि ये इंटरव्यूज के अंदर भी पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये सारी चीज़ें हो गई और यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लेना क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो इस वीडियो के हवाले से कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor।